नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूं वो अनम शेख का वीडियो है और इसका टाइटल बड़ा जबरदस्त है, दुबई ने बनाया पाकिस्तान का मजाक, why Dubai Sheikh promote Hinduism. तो इस पर मैंने ट्वीट किया था, बाद में बताता हूं पूरी कहानी। <laughs> आप इस पर पाकिस्तानी रिएक्शन पहले देख लूं कि ये क्या कह रहे हैं, ठीक है, चलिए।
आज का बेसिकली मेरा सवाल आपसे ये है कि यूएई में एक मंदिर बना, उस मंदिर में शेख ने एक पंडित से कलवा बनवाया और उसकी जो पिक्चर थी वो Twitter पे अपलोड की। और आप क्या समझते हैं ये सब किस बेस पर किया जा रहा है, क्या स्ट्रेटजीज है?
ये हिंदुइज़्म को फ़रोग़ देने की कोशिश है और वैसे भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक मेरे अरब बुत परस्ती न शुरू कर दें।
आपको क्या लगता है कि डे बाय डे जो है हर मुस्लिम कंट्री इंडिया और बाकी नॉन मुस्लिम्स को प्रमोट कर रही है, आपको लगता है कि इस सिचुएशन में पाकिस्तान को कोई स्टेप लेना चाहिए?
जी बिल्कुल, पाकिस्तान को अपने इस्लामिक नज़रियात के मुताबिक स्टेप लेना चाहिए और उनको इज़्ज़त और ख़ुददारी का मुज़ाहरा करना चाहिए।
आज भी अगर हम देखें तो हमारा मुल्क मुश्किलात में है, क्राइसिस में है, और हम लोग कहते हैं कि नहीं हमारा मुसलमान भाई हमारी मदद करेगा, मतलब अरब मुल्क हमारी मदद करेंगे, लेकिन अरब मुल्क हमें बैक करके इंडियंस की तरफ जा रहे हैं। आपको क्या लगता है आने वाला टाइम कैसा होगा?
पाकिस्तान के लिए मुश्किल टाइम होगा क्योंकि मुसलमानों के तो सारे ही दुश्मन हैं। हिंदू और गैर मुस्लिम जो हैं वो एक प्लेटफार्म पर हैं और मुसलमान जो हैं वो अलग अलग प्लेटफार्म पर हैं। यही यही मुसलमानों की कमज़ोरी है।
सर आपको क्या लगता है यूएई में मंदिर बनाया गया, दुबई में मंदिर बनाया गया, डे बाय डे जो है ये चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रमोट की जा रही हैं, एक मंदिर बनने से क्या हम पर कोई अफेक्ट आता है?
जनाब जी ज़रूर, इस्लामिक अब सऊदी अरब जो है वो हमारे मुसलमानों का मरकज़ है, अगर वहाँ पर भी इस तरह के काम होंगे तो फिर बाकी लोगों का क्या हाल होगा।
बिल्कुल ऐसे ही है। क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या आपको लगता है कि मुसलमान जो हमारे हर मुल्क में मुसलमान हैं उनको क्या हिंदू अपनी तरफ इन्वॉल्व कर लेंगे?
देखें जी, फ़िलहाल तो वो हिंदुओं की तरफ ही हैं, जो अरब कंट्रीज़ हैं उनका झुकाव जो है वो ऑलरेडी हिंदुओं की तरफ ही है।
हम तो कहते हैं कि मुसलमान बिकता नहीं है। आज मुसलमान अगर उनकी स्ट्रेटजीज, उनके पास एक दौलत है, उनके पास एक बड़ी मार्केट है, तो सब मुसलमान उधर जा रहे हैं।
मुसलमान ही सबसे पहले बिकता है। अगर मुसलमान बिके ना, अपने ज़मीर का सौदा ना करे, अपनी खुददारी को ना बेचे, तो मुसलमान से ताकतवर कोई भी नहीं है।
Thank you so much.
देखिए पाकिस्तानी जो तो है ना मुसलमान, उनको पता है कि पूरा अरब कंट्री जो है ना वो अय्याशी के लिए अमेरिका गोरों से या अपना ये इंडिया से, श्रीलंका से, इधर से वो अपनी अय्याशी के लिए ये सारा काम करते हैं। तो उनको जब उनकी अपनी प्रोवाइड की हुई चीज़ें मिल जाती हैं, वो कहते हैं कि इस्लाम अल्लाह ताला बाद में पहले दुनिया को तो देख लें। वो इसी वजह से वो, वो ये काम कर रहे हैं। तो ये मेरे अंदाजे के मुताबिक अगर मैं पाकिस्तानी हूँ तो मैं तो नहीं समझता कि उनकी वजह से मैं जलूँ, क्योंकि एक टाइम आएगा कि ये खुद अपना पछताएंगे कि ये हमने क्या।
मुसलमान और मुसलमान भाई है, ठीक है। अगर हम देखें तो हमारे पे मुश्किल वक्त आता है, हम कहते हैं हमने नॉन मुस्लिम की तरफ नहीं जाना, हमने मुस्लिम कंट्री की तरफ जाना है, उनसे हमने मदद मांगनी है, वो हमारी मदद करेंगे। आज मुस्लिम कंट्री जो है वो हिंदुओं को ज़्यादा प्रमोट कर,
हिंदुओं को इसलिए प्रमोट कर रहे हैं, सबसे इस टाइम स्ट्रॉन्ग है इसराइल। इसराइल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत कर रहा है, किस वजह से? अपने पैसे की वजह से। जब वो पैसा एक बंदे को, मैं एक बंदे को कहता हूँ कि ये यार एक रुपया ले लो, वो आगे कहते हैं एक लाख रुपया ले लो।
मुसलमान तो बिकता नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, क्यों नहीं बिकता?
हम तो यही कहते हैं मुसलमान तो बिकता,
नहीं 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 नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर का मुसलमान बिक रहा है। मुसलमान गद्दार थे, मगर ये है कि जब मुसलमान होश में आते हैं या वो ठान लेते हैं तो फिर उनके आगे चाहे वो इसराइल हो, इंडिया हो, गोरे हों, फिर वो उनको पता है कि इन्होंने काम करना है तो इन्होंने काम करके छोड़ना है।
लेकिन इस टाइम
तो ऐसा कब हुआ था भला, जरा ये बताएंगे आप मुझे, कब हुआ था? <laughs> किस झूठी शान में जीते हैं पाकिस्तान के लोग यार, उफ, कितनी नफरतें भरी हैं। आपके मुताबिक सिर्फ इस दुनिया में मुसलमानों को रहने का हक है, बाकी किसी को रहने का हक नहीं, यही है ना? बड़ी घटिया सोच है यार आपकी, बड़ी घटिया सोच है। मिलजुल कर रहना आप लोगों को आता नहीं है। सऊदी अरब वाले, दुबई वाले, ये लोग समझ गए हैं कि प्रोग्रेस किस में है, साथ मिलकर रहने में है, इंसानियत में है। वो इंसानियत को बढ़ावा दे रहे हैं। उनके यहाँ इतनी बड़ी संख्या में हिंदू जनसंख्या, हिंदू लोग हैं, तो वो उनके लिए सुविधा प्रोवाइड कर रहे हैं कि भाई आपके लिए जाइए। वो खुद नहीं हिंदू में कन्वर्ट हो रहे, वो उनके साथ खड़े हैं। और आप लोगों को लगता है कि जी वाह, जिस धरती पर इस्लाम आया उसके लोग अब आपके लिए काफिर हो गए, और आप कन्वर्ट होकर बने तो आप इस इस्लाम के झंडा बरदार हो गए। वाह जी वाह, गजब खेल है। <laughs> जो ओरिजिनल खून है वो जी गद्दार हो गया, और जो कन्वर्टेड खून है वो गद्दार नहीं है। देखिए, आप भी इंसानियत को फॉलो करिए, वो भी इंसानियत को फॉलो कर रहे हैं। वक्त के साथ बदलना बहुत जरूरी है। वक्त के साथ अगर आप कदम नहीं मिलाएंगे तो आप पीछे रह जाएंगे, और इसी वजह से आप लोगों को प्रॉब्लम हो रही है। सबसे ज्यादा दुश्मन जो हैं वो लोग पाकिस्तान को समझने लगे हैं।
और इसमें आपकी इन्हीं इस जैसी इस जैसी जो सोच है उसकी वजह से दिक्कत हो रही है।
आपके सामने बांग्लादेश, सऊदी अरेबिया, यूएई, दुबई या फिर अफ़गानिस्तान, सारे अफ़गानिस्तान एक कट्टर मुसलमान मुल्क है, लेकिन वो इंडियंस को प्रमोट कर रहे हैं, सब के सब इंडिया की तरफ जा रहे हैं।
इंडिया इंडिया को प्रमोट कर रहे हैं ना, उनमें एक ग्रुप है। मैंने आपको अभी एक छोटी सी मिसाल दी है, मैं एक चलते जाए बंदे को ना रोक के कहता हूँ यार ये दो रुपये ले लो और ये मेरा मेरे साथ ये काम कर दो। पहले वो सोचेगा, एकदम पीछे से बंदा आता है, वो कहता है यार दो हज़ार रुपये ले लो, तुम मेरे साथ कोई काम ना करो, उधर आके बैठ जाओ। वो दो हज़ार रुपये लेके बैठ जाएगा, उसको पता ही नहीं है कि यार ये सूद है, ये तमीज़ है, ये पाकिस्तानियों के लिए या मुसलमानों के लिए ये सही है या नहीं है। वो कहता है
मतलब इसमें गलती मुसलमानों की।
मुसलमानों की इसलिए गलती है कि इतना उनको कर दिया गया है कि ये जो हमारा मोबाइल है, अब पूरी दुनिया में मेरा ख्याल है इंटरनेट यूज़ इतना नहीं होता जितना पाकिस्तान में यूज़ होता है। किसी के पास दस रुपये नहीं है, वो जनाब पचास रुपये उधार लेके नेट पैकेज करवा लेता है एक हफ्ते का। ये किसने किया है? ये यहूदियों ने किया है। ये सारा ये सारा एक गेम चला रही हैं कि मुसलमानों को बुरी तरीके से फंसाएं, फिर उनको तबाह करें, क्योंकि
मतलब आप कह रहे हैं कि मुसलमान को लालच दिया जाता है तो वो बिक जाता है, वो ये नहीं देखता कि मैं मुसलमान हूँ तो मैं बिक जाऊँगा।
नहीं नहीं नहीं, वो इस टाइम ना, ये अगर मैं अभी खड़ा करके ना दस बंदों को कहूँगा नमाज पढ़ने चलें, वो मुझे कहेंगे यार तुम पागल हो, तूने जाना तो जाओ। अभी अभी सौ बंदे को अंदर आके वो कहेंगे ना अंदर डांस हो रहा है, डांस ढाई घंटे बाद शुरू होगा, वो ढाई घंटे बैठे रहेंगे।
हमने जिन अहकामात पर चलना था आज हिंदू चल रहे हो।
गोरा चल रहा है। इंग्लैंड में देखिए अभी तक हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का कानून चल रहा है, उनके जो मिनिस्ट्री है उसके ऊपर अभी भी मोहर लगी हुई है। उन्होंने क्यों नहीं उतारी? क्योंकि उनको पता है ये अगर इससे हम पीछे हटते हैं ना हम तबाह हो जाएंगे। मगर वो वो कहते हैं मुसलमान तो खुद ही तबाह हो रहा है, तो होने दो उनको तबाह। और सबसे बड़ी जो इस टाइम इसराइल जो प्लानिंग करके हमारे इधर काम कर रहा है, वो हमारे लोगों की सोच भी नहीं है कि वो क्या कर रहा है।
इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अल्लाह के।
तो भाई मैं ये कहना चाहूंगा, मैं ही क्या कहूंगा यार, मैं हसन निसार साहब की बात सुनवा देता हूं कि आप क्यों नहीं साजिशें कर लेते? आपके पास भी तो दिमाग है, दिमाग का इस्तेमाल करिए, षड्यंत्र करिए, साजिश करिए, जवाब दीजिए। सुनिए।
हम कहते हैं वो जी साजिशें करते हैं, वो आपसे बेहतर दिमाग रखते हैं तो साजिशें करते हैं, आप कर लें। लॉर्ड क्लाइव के साथ दो ढाई सौ गोरा था, बाकी सारे हम ही लोग थे, हमारे ही बुजुर्ग थे। बक्सर की लड़ाई में शाह आलम सानी का इन्होंने जो हशर किया है, लड़ने वाला कौन था उसके खिलाफ?
बाबर को किसने निकाला था फरगना से? उसके चचाओं ने। यहाँ के उस, उसने किसकी गर्दन उतारी सबसे पहले? इब्राहिम लोधी की। इससे पहले जो मुगल शहजादे एक दूसरे की गर्दनें काट रहे थे, बाप को अंदर कर रहे थे, सगे भाई मार रहे थे। अब ये कदम कदम पे साजिशें ढूंढना, उनमें कीड़े डालना और लोगों को बताना कि जी we are we are the best.
तो भाई दिमाग चलाइए, कहाँ रखा हुआ है? सबके पास वही साढ़े चार सौ ग्राम का दिमाग है, हर किसी के पास। वो हिंदू है, मुसलमान है, यहूदी है, ईसाई है, सिख है, जैन है, सबके पास वही साढ़े चार सौ ग्राम का दिमाग है। और जो उस साढ़े चार सौ ग्राम दिमाग को सही रास्ते पर चला रहा है वो तरक्की कर रहा है, और जो गलत रास्ते पर चला रहा है वो पाकिस्तान बन रहा है।
नबी ने इरशाद फरमाया था कि जब वो ना अरब ममालिक से ज़्यादा जो है ना गुनाह शुरू होंगे और उधर से ज़्यादा क़यामत की निशानियाँ क़यामत की निशानियाँ आएंगी और जो क़यामत की निशानियाँ करीब हैं उनमें से एक ये भी है कि हिंदुइज़्म को ज़्यादा प्रमोट किया जाएगा। जितने भी अरब ममालिक हैं, देखें आप अरब ममालिक में अभी सिनेमा थिएटर्स का वो हो गया है, बिगनिंग हो गई है और उधर बहुत से ज़्यादा फ़हाशी के अड्डे बन गए हैं, बहुत ज़्यादा इस काम को प्रमोट किया गया है। और दुबई कंट्री, दुबई आपको पता है इस्लामिक कंट्री है, लेकिन इस्लामिक कंट्री होने के बावजूद उधर सबसे ज़्यादा पूरी वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा दुबई में पीच और इस तरह का बिज़नेस होता है। क्यों? क्योंकि वो बिज़नेस को प्रमोट कर रहे हैं, वो अपने इस्लाम को पसे पुश्त फेंक रहे हैं। उनका हिंदुइज़्म के साथ इसलिए प्रमोट कर रहे हैं क्योंकि इंडिया में इंडिया में सबसे ज़्यादा उनकी मार्केट है, इंडिया के सबसे ज़्यादा इन्वेस्टर दुबई में इन्वेस्ट करते हैं और वो अपनी इन्वेस्टमेंट के ज़रिए इस्लाम को बैकग्राउंड पे फेंक रहे हैं। बाकी सारी कंट्रीज़ में जहाँ भी है मुसलमान की इज़्ज़त नहीं है, कहीं भी चले जाएँ आप दूसरी कंट्रीज़ में चले जाएँ, मुसलमान को वो इज़्ज़त नहीं मिलती।
आपको क्या लगता है फ्यूचर पाकिस्तान का, जैसे अरब मुल्क मुसलमान मुसलमान को छोड़ के दूसरी तरफ जा रहा है, तो फ्यूचर क्या पाकिस्तान का नज़र आ रहा है?
फ्यूचर एज अ डेवलपर्स वो भी मतलब कि हमारी माशियत माशियत नहीं, इकोनॉमिक नहीं सही हो रही, और एज ए इस्लामिक मतलब हमारा कंट्री तो इस्लाम के नाम पर बना है ना, एज ए इस्लामिक व्यू से भी हम बहुत ज़्यादा पीछे जा रहे हैं।
एग्जैक्टली वो क्योंकि वो ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक हैं और हम तो तरक्की पजीर हैं, तो डेफिनेटली उनको जहाँ से बेनिफिट नज़र आएगा तो वो उसी तरफ जाएंगे ना।
हम लोग तो कहते हैं कि मुसलमान हैं और मुसलमान जो है वो कभी भी मुस्लिम से हट के नॉन मुस्लिम की तरफ नहीं, मतलब कि बिक नहीं सकते, बिकाऊ नहीं है। आप क्या समझते हो कि ये तो फिर बिक गए ना, ये तो सौ की जगह हज़ार की तरफ जा रहे हैं।
ऐसे ही है, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है, एग्जैक्ट।
क्या वजह लगती है कि क्यों इस तरह से किया जा रहा है मुस्लिम कंट्रीज? फिर हम पाकिस्तानियों का क्या होगा फ्यूचर में? तो हम अकेले नज़र आ रहे हैं क्योंकि हमारी नॉन मुस्लिम की कंट्रीज़ की तरफ से इतनी हमारी वो नहीं है, अंडरस्टैंडिंग रिलेशनशिप नहीं है, और मुस्लिम कंट्रीज़ हमें छोड़ के जा रही है।
बस इसीलिए ना, मुआशी मुआशियत की वजह से और ये सब करने के लिए। और सबसे बड़ी बात जो एक लगती है एज अ मुस्लिम, ये सब क़यामत की निशानियाँ हैं, सबने नफ्सा नफ्सी में पड़े हुए हैं और इसी वजह से ये सब जो है इस चक्करों में पड़ गए हैं। और अब डेफिनेटली वो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वो पूरा तो होना है ना, चाहे किसी भी तरीके से हो, पैसे की वजह से हो या एक मज़ीद तरक्की की तरफ जाने के लिए हो, लेकिन ये सब तो होना ही है और वो अब हो रहा है।
क्या लगता है कि आने वाला फ्यूचर क्या होगा पाकिस्तान?
उम्मीद तो यही है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अगर हम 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 पाकिस्तानी पहले बिल्कुल ख़ुद को ठीक कर लें, अपने आप को सीधा कर लें, सिर्फ एक झूठ छोड़ दें और एक जो है वो अपने आप को सीधे रास्ते की तरफ लेके चले जाएं, तो एग्जैक्टली कुछ ना कुछ तो अल्लाह ताला भी रहम करेंगे ना, और हमारा मुल्क भी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ज़रूर तरक्की करेगा। लेकिन अभी तक तो कोई हालात नज़र नहीं आ रहे, डे बाय डे जैसे हो रहा है।
इंडिया ने बहुत तरक्की किया जिसकी वजह से हर कोई इंडिया की तरफ मूव कर रहा है। क्या फ्यूचर देखते हो इंडिया का?
अच्छा जा रहा है। हाँ, अगर आप उसको मुआशरती तरीके से देखें तो वो अच्छा जा रहा है, उनकी मईशत अच्छी है और वो सही तरक्की की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि सभी जितने भी ममालिक हैं, एशियंस हैं या वो अब्रॉड जितने भी हैं, मशरकी मगरबी सारे मुल्क उनकी तरफ जा रहे हैं, तो एग्जैक्टली जितने भी हैं वो अब तरक्की की तरफ ही जाएगा।
बहुत अच्छा लगा, thank you so much. Hope so viewers कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा के शेयर करना ना भूलिएगा, लाइक करिएगा, comment करिएगा और comment में बताइएगा वीडियो कैसे लगी। नेक्स्ट वीडियो आपको अभी टॉपिक सजेस्ट करते हैं तो भी हम इस पर वीडियो बनाएंगे। इसी के साथ मुझे दें इजाज़त, मैं मिलूंगी आपसे कल न्यू टॉपिक न्यू कॉन्टेंट में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
तो इस वीडियो से हमें पता चला कि हिंदुओं के खिलाफ कितना जहर भरा पड़ा है और क्या चल रहा है। अगर दुबई वाले अपना भला बुरा सोच के जो वो कदम उठा रहे हैं वो उठा रहे हैं, तो आप कौन होते हो चौधरी बनने वाले भाई? वो आपको कहने आते हैं क्या कि आप अपना मुल्क कैसे चलाओ? और आप हो कौन? हो कौन आप? पहली बात। दूसरी बात कि वो आपकी क्यों सुनेंगे बॉस? उनके पास दिमाग नहीं है क्या? असल मुसलमान तो वो बैठे हैं वहां पे, तो वो उनके पास ज्यादा दिमाग है भाई, वो अपना अच्छा बुरा सोच सकते हैं। और किसने कहा कि वो इस्लाम छोड़ रहे हैं? वो उस कम्युनिटी को उसका हक दे रहे हैं जो कम्युनिटी उसके यहां बड़ी संख्या में मौजूद है। तो दोस्तों हुआ यह है कि अबू धाबी में बहुत शानदार मंदिर बन रहा है और वहां के एक मिनिस्टर हैं यूएई के, वो गए वहां पर और वहां पर उन्होंने, जैसे ये मैंने पहन रखा है ना, ये, ये दिख रहा है आपको, ये हमारे धर्म की एक निशानी है, ये, ये रक्षा कहते हैं हम, कलावा कहते हैं। तो ये बेसिकली विश्वास है, भरोसा है, इसलिए बांधे हुए हैं, करते हैं, बस सब, सब कुछ भरोसे पर टिका है भाई। ऐसा नहीं है कि मैं ट्रेन के सामने जाकर खड़ा हो जाऊंगा तो ये कलावा बचा लेगा। <laughs> इतनी अकल होनी चाहिए मुझे। बेसिकली ये कुछ नहीं, ये सिंबल है और ये बताता है कि आप किसी चीज पर भरोसा करते हो, आप आस्था करते हो। भरोसा बहुत बड़ी चीज है और उससे आपको पॉजिटिव वाइब्स मिलती है, तो इसलिए ये है। तो उन्होंने वो बंधवाया और मैंने वो ट्वीट किया, मैंने उसमें लिखा कि देखिए अब पाकिस्तान को चिढ़ाया है <laughs> वहां के लोगों ने, और वही टॉपिक जो है मेरे दर्शक भी कह रहे थे कि भाई देखिएगा कल इस पर वीडियो बनेगा, कल इसी पर वीडियो बनेगा, और देखिए वीडियो आ गया। और वीडियो आते ही जैसा मैंने सोचा था, जिस मकसद से मैंने वो ट्वीट डाला था, वो मकसद सामने आ गया, वो चीज जाहिर हो गई कि उनके मन में क्या भरा पड़ा है। आप देख रहे हैं जहर ये कितना भरा पड़ा है।
ये हिंदू हेटेड वीडियो है। खैर कोई बात नहीं, हमारे लिए बहुत जरूरी है कि इन सब चीजों को देखें, जानें, समझें और विचार करें कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इस वीडियो में जितनी बातें हैं, जहां जहां जिस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों को लगता है वहां पर ये प्लेटफॉर्म पर ले जाकर ये चीजें रखिए, और खासकर दुबई और यूएई वालों को कि उनको समझ में आए कि चल क्या रहा है। और तो बढ़िया है वीडियो भाई, और देखते रहिए कि सनातन धर्म का किस तरह क्या कहें कि बोलबाला होगा। इसलिए होगा क्योंकि हम कट्टरपंथ नहीं फैलाते, हम कट्टरवाद नहीं करते कि सर तन से जुदा कर देंगे। हमारे सनातन धर्म में बहुत कुछ फ्री है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि तुमको ये कह दिया गया, ये लिख दिया गया, यही मानना होगा। नो बॉस, मेरा जो मन करता है वो मैं मानता हूं, सामने वाले का, मेरी पत्नी को कुछ और मन करता है वो कुछ और मानती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो मेरी दुश्मन हो गई और मैं इसका और मैं उनका दुश्मन हो गया। ये आजादी है बेसिकली कि आपको जैसे लगता है आपको अपने भगवान की पूजा करनी चाहिए, आप करिए। आपको प्रार्थना से लगता है। अब अब जैसे मुझे बहुत सालों हो गए मैं मंदिर नहीं गया, लेकिन इसका ये तो मतलब नहीं कि मैं भगवान को नहीं मानता हूँ। बजरंगबली पीछे रखे हुए हैं, वो मेरे आराध्य है। मेरी वाइफ के लिए भोले शंकर आराध्य है, और हम दोनों में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। <laughs> तो यह है खूबसूरती हमारे सनातन धर्म की। आपको फ्री दिया गया है कि आपको जो इच्छा हो रही है, जैसे मर्जी हो रही है, आप वो करिए। किसी एक धागे में नहीं बनना है, किसी एक लकीर पे नहीं चलना है, कोई एक पत्थर की लकीर नहीं है। हाँ, एक कॉमन चीजें हैं जो आप मानना है मानिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ये सारी चीजें हैं। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।